तो स्वागत है आप सबका आज हम रनवीर और दिपिका के शादी पे थोड़ी बहुत बात करने वाले तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि शादी से इन दोनों को कितना फाइदा हो रहा है तो सबसे पहले हम दिपिका से स्टार्ट करेंगे और इस शादी से दिपिका को दो फाइदे है पहला फाइदा यह कि दिपिका को दूला और दूलार में फर्क समझी ना है क्योंकि रनवीर सिंग को लहेंगे इतने पसंदी कि वो शायद खुद के शादी में भी एक पहन के आ जाए और क्या पता वो शायद दिपिका के लहेंगे से जादा सुन्दर हो और दूसरा फायदा यह कि दिपिका को एक अच्छा सरने मिलेगा क्योंकि चाहिए दिपिका आपने आपको कितना भी दिपिका पदू कौन बुला ले हम तो उसको पादू-पादू ही बुलाते है तो आखिरकार यह पादू शादी के बाद चेंज हो जाएगा और अब आते हैं रनवीर सिंग के फायदों पे तो अगर यह शादी से किसी का फायद है तो वो रनवीर सिंग का यह घपा घप से लेके सुन्दर बीवी तक रनवीर सिंग को सब कुछ मिल रहा है और हमारी दिपिका से आज कल की लड़िक्यों को कुछ सीखना चाहिए नहीं मेरा मतलब दिपिका ने सिद्धात मालिया से लेके युवराद सिंग और युवराद सिंग से लेके रनवीर कपूर तक सब को ट्राई किया है और फिर जाके रनविर सिंग से शादी करने का decision लिया है तो लड़किया इससे आप क्या सीखते है सब कुछ ट्राई करो फिर सही चुनो चलिए अब इनके सुहाग रात के बारे में बात करते है मैं इनके सुहाग रात के बारे में एकी चीज बोलना चाहता हू अब वीवो का चारजर ओपो में भी घुसेगा अब वो कितना घुसेगा, कैसे घुसेगा, कहां से घुसेगा उनका प्राइवेट मैटर है, हमको उस पे बात नहीं करना चाहिए तो इसलिए हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो आज कलना मार्केट में एक ने ट्रेंड चालो है कि माबाप के नाम से अपने लड़का या लड़की का नाम रखना तो हाल यह में शाहिद कपूर ने अपने लड़की का नाम इसी तरह से रखा है मीरा और शाहिद को मिक्स करके मीशा कर दिया अब ये काम शाहित कपूर ने किया तो ठीक ता लेकिन ये काम अगर रनवीर सिंग करें तो बहुत मुश्किल में पढ़ सकता है क्योंकि अगर आप रनवीर और दिबिका को जोड़ो तो बनता है रंडी तो अगर इनका पहला बच्छा लड़का हुआ तो एक बार के लिए रंडी नाम मान भी सकते लेकिन अगर वो लड़की हुई तो बेटा वो रोई की बाद में और हैस्टेग मीटू पहले बोलेगी और देखा जाए तो इसकी गलती भी नहीं आज केल की लड़कियों से तोड़ा हाई हेलो कर लो आप अगले दिन यूज में आ सकते हो मीटू की वज़ेस इसका तो नाम ही वैसे होने वाला है तो इसका तो पुरा हक बनता है मीटू पे यह मीटू ने लॉंडो का जीना हरम कर रखा है तो बस वीडियो का अजी में पे खतम कर दो और माफ करना यार मुझे मालूम है वीडियो बहुत लेट अपलोड हुआ लेकिन मैं क्या करू मेरा एक्जाम था यार मुझे पढ़ना पढ़ रहा था अब चिंता कि कोई बात न लाइक और फॉलो करो चलो थैंक यू बाई